So welcome back to our channel guys, आप देख रहे हैं DivRush Property Vlogs। गाइस एक बार फिर आ गया हूं आप सभी लोगों के लिए बहुत ही अच्छे प्लॉट का इन्वेस्टमेंट दिखाने के लिए। आज की जो लोकेशन रहने वाली है बहुत ही नई लोकेशन रहने वाली है। इससे पहले हमने इस चैनल पर कभी भी ये लोकेशन कवर नहीं करी है। लोकेशन है Rajnagar Extension Phase-2 की, जहां पर हम कुछ प्लॉट के इन्वेस्टमेंट दिखाएंगे, क्या-क्या इन्वेस्टमेंट के फ़ायदे रहने वाले हैं, कितना प्राइस रहने वाला, सारी चीज़ें इस वीडियो पर डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ ये जो लोकेशन है ये मेन रोड से हार्डली एक किलोमीटर की दूरी पर है, जहाँ पर आपको रैपिड रेल का कंस्ट्रक्शन होता हुआ दिखेगा। ऑलमोस्ट कंस्ट्रक्शन कंप्लीशन स्टेज पर है, जहाँ से ये वॉकिंग डिस्टेंस पर आपको लोकेशन मिलने वाली है। आगे इस वीडियो में हम मिलने वाले हैं यहाँ के सेल्स मैनेजर से, जिनसे हम जानेंगे इस पूरे प्रोजेक्ट के बारे में, क्या लोकेशन एडवांटेज रहेगी, कितना बड़ा साइज यहाँ पर मिलने वाला है, क्या प्राइसेस रहने वाले हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा गाइज। आगे बढ़ने से पहले मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें। चलिए मेरे साथ मैं मिलता हूं सर से और जानता हूं सारी बातें। सो गाइज सर हमारे साथ आ चुके हैं। हेलो सर, हमारी वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
हेलो।
हमारे व्यूअर्स को एक बार अपना नाम बता दीजिए प्लीज।
आ, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम शमीम सैफी है।
और सर थोड़ा सा इस साइट के बारे में बताइए, जैसा कि मैं देख रहा हूँ बहुत ही अमेजिंग फीलिंग आ रही है यहाँ पर खड़े होके।
सर अमेजिंग फीलिंग तो आएगी, आप थोड़ी सी प्राइम लोकेशन में यहाँ पर खड़े हुए हैं। ये हमारी साइट है vardhmanpuram के नाम से।
जी सर।
ये चार एकड़ का प्रोजेक्ट है सर, और हम यहाँ पर अच्छी इन्वेस्टमेंट के लिए कुछ प्लॉटिंग साइट लेके आए हैं, वो मैं आपको दिखाऊंगा सारी लोकेशंस।
जी। सो सर थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को इस लोकेशन के बारे में बताइए, क्या क्या सराउंडिंग में फैसिलिटीज़ हैं, कनेक्टिविटी किस तरीके से रहने वाली है, स्कूल हॉस्पिटल्स कौन-कौन से रहने वाले हैं?
सर देखिए, हॉस्पिटल्स और स्कूल्स की अगर आप बात कर रहे हैं या कनेक्टिविटी की बात कर रहे हैं, बहुत प्राइम लोकेशन है, कनेक्टिविटी चारों तरफ से है।
जी।
आपका rapid metro आपका स्टार्ट होने वाला है। बाई रोड आपके पास दो तीन ऑप्शन है, चाहे तो आप मेरठ रोड यूज़ कर सकते हैं। In future within three to four month आपका जो एलिवेटेड रोड आता है राजनगर से, वो डायरेक्टली पाँच सौ मीटर पे कनेक्ट होगा यहाँ से, तो वॉकिंग डिस्टेंस पे हो जाएगा, आप Delhi जा सकते हैं।
जी सर।
यहाँ से आपका पेरिफेरल, अ, मात्र दो किलोमीटर पे है।
सो बहुत ही प्राइम लोकेशन, काफ़ी अच्छी कनेक्टिविटी रहने वाली है यहाँ पर।
जी
सर मैं थोड़ा सा अब जानना चाहूँगा यहाँ पर किस तरीके की लोकेशन ये रहने वाली है, जैसा कि मैंने आपसे पूछा स्कूल हॉस्पिटल कौन-कौन से रहने वाले हैं उनके बारे में बताइए।
सर देखिए, स्कूल हॉस्पिटल की बात करें तो ऑलमोस्ट आपके बीस से ज़्यादा स्कूल्स हैं। मैं कुछ के नाम आपको बता देता हूं काउंटिंग करके, जैसे डीपीएस, डीपीएस की दो ब्रांच हैं आपकी विद इन टू किलोमीटर।
जी। जी।
आपका मॉडर्न पब्लिक स्कूल है, खैतान पब्लिक स्कूल है और आप वर्धमान पब्लिक स्कूल है। तो इस तरह के तकरीबन तकरीबन बीस स्कूल आपकी सराउंडिंग विद इन टू किलोमीटर्स की है।
तो सारे नेम्ड स्कूल बिल्कुल सराउंडिंग में रहने वाले, इंटरनेशनल स्कूल जो रहेंगे।
बिल्कुल सराउंडिंग में सर, बिल्कुल सर।
और अगर हम हॉस्पिटल्स की बात करें सर?
हॉस्पिटल सर बहुत सारे हॉस्पिटल हैं, जैसे आपका यशोदा हॉस्पिटल है, आपका वरदान हॉस्पिटल है, आपका आपका मोहन हॉस्पिटल है आपका, ये सारे हॉस्पिटल्स भी आपकी सराउंडिंग में ही है। पाँच से दस मिनट का रनिंग टाइम में आप हॉस्पिटल पहुंच जाएंगे।
सो ये तो बहुत ही अच्छी बात है कि सराउंडिंग में इतने सारे हॉस्पिटल्स और स्कूल्स का फैसिलिटी मिलने वाला है आपको। अगर मैं बात करता हूँ सर यहाँ पर लोकल ट्रांसपोर्टेशन की और डेली नीड्स की सारी चीज़ें यहाँ पर अवेलेबल हैं।
देखिए, डेली नीड्स के लिए मैं बता दूं कि जहां जिस लोकेशन पे आप खड़े हैं, इसके चारों तरफ आप देख रहे हैं बहुत सारे हाई राइज सोसाइटीज़ बनी हैं, सबके अपने अपने शॉपिंग मॉल्स, कमर्शियल्स हैं।
जी।
तो डेली नीड्स के लिए तो आपका वॉकिंग डिस्टेंस ही काफ़ी है।
सो, काफ़ी सारे करीबन 10 से 15 कमर्शियल यहाँ पे वॉकिंग डिस्टेंस पर अवेलेबल है।
मोर देन पंद्रह कमर्शियल आप कह सकते हैं इसको, पंद्रह से ज़्यादा आपको बड़े कमर्शियल जिससे कहते हैं, सोसाइटी का एक बड़ा कमर्शियल होता है। जब आप अपना फोकस करेंगे, देखेंगे इस सराउंडिंग में, तो आपको वो सारी चीज़ें दिखाई दे जाएंगी।
जी। सर अगर मैं बात करता हूँ यहाँ पर एट प्रेजेंट कितनी फैमिलीज अभी रह रही हैं आपके अंदाजे से?
सर, अगर आप फैमिलीज रेजिडेंस की बात करें तो यहाँ पे हाई राइज और आपका इंडिपेंडेंट हाउस दो ही कल्चर हैं।
जी।
अगर आप हाई राइज की बात करें तो मोर देन 2000 फैमिलीज आपकी अभी करंटली यहाँ पे रिसाइडिंग है।
बहुत ही अच्छी बात है गाइज, आप देख सकते हैं सर बता रहे हैं यहाँ कोई ऐसा नहीं है, यहाँ सुनसान इलाका नहीं है, यहाँ बेसिकली ऑलरेडी फैमिलीज रह रही हैं और जब फैमिलीज रह रही हैं तो उनके नीड्स की सारी चीज़ें भी यहाँ पर अवेलेबल हैं, तभी यहाँ पर रह पा रही हैं वो इजीली। आप मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हैं कितने सारे इंडिपेंडेंट हाउस आपको देखने को मिल रहे होंगे। उसके अलावा यहाँ पर काफ़ी बड़े-बड़े हाई राइज आपको देखने को मिलेंगे, जिसमें कि Nilaya Greens है और काफ़ी बड़े-बड़े नेम्ड बिल्डर्स के आपको हाई राइज प्रोजेक्ट यहाँ देखने को मिलेंगे। उसके अलावा सर जैसा कि मैं आ रहा था मेन रोड से तो मुझे काफ़ी सारे इंस्टीट्यूट भी देखने को मिले थे यहाँ पे।
जी। तो देखिए, यहाँ पे इंस्टीट्यूट की जो बात करते हैं ना आप, ये बेसिकली इंस्टीट्यूट, डिग्री कॉलेज, ये सारी चीज़ें आपकी हैं यहाँ पर इसी रोड के ऊपर।
हाँ जी।
यानी कि अगर आप ट्रांसपोर्टेशन नहीं चाहते हैं बच्चों के लिए तो आप नियर अबाउट स्कूल में एडमिशन करा दीजिए।
सो हायर स्टडीज़ के लिए भी यहाँ आपके लिए ऑप्शंस हैं। सो आइए मेरे साथ सर थोड़ा सा साइट के बारे में देखते हैं।
हाँ हाँ बिल्कुल, आइए।
सो सर जैसा कि आप अभी हमें साइट पर लेके चल रहे हैं, हम साइट पर जानना चाहते हैं क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलने वाली है, क्या प्लॉट साइज रहने वाले हैं। पहले हम फैसिलिटीज़ के बारे में बात करेंगे सर, किस तरीके की फैसिलिटीज़ हमारे व्यूअर्स को देखने को मिलेंगी।
और देखिए, फैसिलिटीज़ की जहां आप बात कर रहे हैं कि हम इसको एक कंपाउंड बना रहे हैं।
जी sir.
Compound in the sense कि ये गेटेड कम्युनिटी होगी जिसका एंटर एग्जिट गेट से ही होगा, यानी कि आउटसाइडर आपके अलाउड नहीं होंगे इस कंपाउंड के अंदर।
जी। जी। प्रॉपर सिक्योरिटी और सर्वेलेंस रहेगा।
प्रॉपर सर्विलेंस यहाँ पे रहेगा। जहां तक आप बात करते हैं इसके रोड साइज की, तो रोड साइज के हमने इसमें तीन साइजेस ही रखे हैं, जिसमें आपका मेन एंट्रेंस थर्टी फीट्स है, उसके बाद आपके ट्वेंटी फाइव फीट और सबसे छोटा जो रोड साइज होगा वो ट्वेंटी टू फीट का रोड होगा आपका।
जी। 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 ये तो बहुत ही बढ़िया बात है सर। अब मैं बात करना चाहूँगा यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी की क्या फैसिलिटी है, वाटर की?
और इलेक्ट्रिसिटी वाटर के लिए हम बात करते हैं तो आप अपना अगर आप यहाँ पे घर बनाते हैं खुद से तो ग्राउंड वाटर बहुत बढ़िया शानदार, और ग्राउंड वाटर के बाद इलेक्ट्रिसिटी की आप बात करें तो हम इलेक्ट्रिसिटी पूरी की पूरी अंदर आपको ला के दे रहे हैं।
जी। जी।
आपको सिर्फ गवर्नमेंट से एक मीटर की अप्लाई करनी है और आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी आ जाएगी।
सो गवर्नमेंट की इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पर मिलने है, कोई भी प्राइवेट नहीं मिलना।
गवर्नमेंट की इलेक्ट्रिसिटी, कोई प्राइवेट, कोई पावर बैकअप, कोई इस तरह का कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है।
सो गाइज आप देख सकते हैं यहाँ पर ऑलरेडी पोल्स आपको देखने को मिलेंगे। इलेक्ट्रिसिटी आनी नहीं है, ऑलरेडी इलेक्ट्रिसिटी है। आसपास काफ़ी सारी फैमिलीज यहाँ पर रह रही हैं, सर बता ही रहे हैं। सरकारी मीटर आपको लगा कर दिया जाएगा। उसके अलावा रोड्स भी काफ़ी चौड़े हैं, पानी की फैसिलिटी आपको मिलने वाली है। सर मैं अब जानना चाहूँगा थोड़ा सा क्या क्या प्लॉट साइज रहने वाले हैं और किस तरीके का जैसे
देखिए, हमने इसको बिल्कुल अफोर्डेबल रखा है।
जी।
तो आपके प्लॉट साइजेस जो हमारे पास हैं, हमने यहाँ स्टार्ट किया है 70 यार्ड से लेके और आपका 225 यार्ड तक के इन बिटवीन Plots हैं।
जी। हाँ, so minimum seventy square yard का प्लॉट ले सकते हैं।
70 स्क्वायर यार्ड का है।
तो सर एक बार थोड़ा सा बताइए, यहाँ पर जो आप प्लॉट दे रहे हैं या फिर कंस्ट्रक्शन भी करा कर दे रहे हैं?
आ, इसमें दोनों ऑप्शन है सर। देखिए, आप अगर प्लॉट लेते हैं, आप अपना खुद से कंस्ट्रक्शन कर, कर सकते हैं, करा सकते हैं, ठेकेदार को बुला सकते हैं, तो वो आपकी कॉल है। अगर आप हमसे कंस्ट्रक्शन कराना चाहें, मान लीजिए आप बहुत बिजी हैं, आपके पास टाइम नहीं है, तो एक कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आप पे करेंगे और घर हम आपको बना के दे देंगे।
जी सर। सो सर अगर हम इंडिविजुअल कंस्ट्रक्शन कराते हैं उससे थोड़ा कॉस्ट कम रहता है या फिर सेम रहता है?
देखिए, इसमें दो चीज़ें होती हैं आपकी। अगर आप इंडिविजुअल कंस्ट्रक्शन कराते हैं, ये सबको पता है, अंडरस्टूड है, एक नॉर्मल क्लाइंट, एक नॉर्मल कस्टमर एक मटेरियल लेने के लिए जब जाता है तो उसकी कॉस्टिंग में और एक बिल्डर जब ले, लेने जाता है उसकी कॉस्टिंग में डिफरेंस तो आता ही है,
जी जी। हाँ सर देखिए फ़र्क तो आता है। बल्क अगर हम कोई भी चीज़ बल्क में खरीदते हैं तो उसकी कॉस्टिंग में और इंडिविजुअल कॉस्टिंग में फ़र्क आता है।
फर्क आता है,
सो इससे इस बात से मान के चलूँ कि आपसे अगर कोई कराता है तो उसको कुछ ना कुछ बेनिफिट ज़रूर मिलेगा।
ऑब्वियसली बेनिफिट मिलेगा।
सो मैं अगर बात करूँ उस कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की तो लगभग अप्रॉक्सीमेट आइडिया दीजिए कि
सर देखिए, अब अगर आज की डेट में आप कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की बात कर रहे हैं तो कंस्ट्रक्शन बहुत महंगा है।
जी। करेक्ट सर, करेक्ट।
आपका
पीछे ही काफ़ी सारे रिवीजन हुए थे कॉस्ट में।
ऑलमोस्ट आपका मटेरियल डबल हो गया है। जिस कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की बात हम करते थे 1200-1300 रुपए में, वो कंस्ट्रक्शन कॉस्ट आज की डेट में अगर एक अच्छा सेमी फर्निश्ड आपको कंस्ट्रक्शन करना है तो वो 1700-1800 रुपए चला जाता है।
करेक्ट करेक्ट। जी सर।
इंडिविजुअली अगर आप जाएंगे तो ये आपका 2200-2300, मैं बात कर रहा हूँ आपसे विद इन जैसे कि जैगवार फिटिंग के साथ में, विद फॉल सीलिंग, आपका वुडन वर्क, ब्रांडेड मटेरियल के साथ में।
ओके। सो सारे ब्रांडेड मटेरियल के साथ में। बिल्कुल सही सर। सो देख सकते हैं गाइस, सर बता रहे हैं कि यहाँ पर 500-600 रुपए का डिफरेंस रहेगा अगर आप सर से कंस्ट्रक्शन कराते हैं या फिर आप इंडिविजुअल कंस्ट्रक्शन कराते हैं उसके बीच में। सो जैसे कि अभी हम देख रहे हैं यहाँ पर भी सर के द्वारा यहाँ पर कंस्ट्रक्शन कराई जा रही है। आप देख सकते हैं लोगों ने अपने मकान बनाने शुरू कर दिए हैं और कुछ लोग यहाँ पर मकान बना के रह रहे हैं। यहाँ मेरे बैकग्राउंड में देख सकते हैं एक सर ने ये वाला मकान बनवा के तैयार कराया है। आप देख सकते हैं ऑलरेडी फैमिलीज यहाँ पर रह रही हैं। इसके पीछे भी कुछ मकान है, आप वहाँ पर भी देख सकते हैं। यहाँ, यहाँ देखिए कितना बढ़िया मकान, सुंदर सा मकान बना हुआ है।
और काफ़ी सारे लोगों ने डिमार्केशन कराकर छोड़ा हुआ है, उनके प्रोसेस चालू हो गया है। कुछ लोगों ने अभी रिसेंटली जिन्होंने Plots लिए हैं यहाँ पर, उन्होंने ऑलरेडी डिमार्केशन करा दिया है। सो गाइज अब सर से हम जानेंगे थोड़ा सा प्राइसेस के बारे में। सो सर हमारे व्यूअर्स को बड़े उत्साहित हैं हमारे व्यूअर्स।
बहुत अफोर्डेबल है सर, बहुत अफोर्डेबल है। मात्र चौबीस हज़ार रुपये हम कोट कर रहे हैं इसका।
चौबीस हजार रुपये।
हाँ, चौबीस हज़ार रुपये हम कोट कर रहे हैं इसका प्राइस। और चौबीस हज़ार रुपये में भी ऐसा नहीं है कि भाई हम कोई एडिशनल कॉस्ट या इसमें एडिशनल चार्जेस की बात करते हैं।
जी सर।
चौबीस हज़ार रुपये प्लस रजिस्ट्री। अगर आप थोड़ा सा कैमरा आपका आपकी राइट साइड में घुमाएंगे तो आपको यहाँ पे कुछ Independent Villas नजर आएंगे इस हाई राइज सोसाइटी के नीचे।
जी सर।
ये जस्ट 125 स्क्वायर यार्ड के विलाज हैं और आपको जानकर हैरानी होगी ये 1.25 करोड़ का विला है आपका, दो फ्लोर का।
जी सर। सो, अगर मैं लीगैलिटी की बात करूं, लाइक रजिस्ट्री, म्यूटेशन, ये सब चीज़ों का क्या प्रोविजन है?
सब कुछ कराइए सर, रजिस्ट्री आपकी प्रॉपर रजिस्ट्री होगी स्टैम्प ड्यूटी के साथ में।
जी।
म्यूटेशन आप डालेंगे तो आपका दाखिल खारिज में आपका नाम आ जाएगा।
सो, यहाँ की रजिस्ट्री आपकी गाजियाबाद अथॉरिटी से होती, तहसील से होती है।
गाजियाबाद तहसील में आपकी तहसील में जाके आपकी रजिस्ट्री हो जाएगी।
सो, गाजियाबाद तहसील से आपको रजिस्ट्री मिलेगी। और अगर मैं बात करता हूँ, सर ने ऑलरेडी सारा दिखाई दिया है, आप देख सकते हैं सराउंडिंग जब आप आ, आके देखेंगे ना, नॉर्मली क्या होता है, जितनी भी साइट चाहे कहीं भी किसी लोकेशन पर हो, इतनी बसावट के बीच में कोई साइट आपको आज तक दिखाई नहीं है मैंने, और शायद आपने खुद भी नहीं देखी होगी। तो मुझे लगता है आपको यहाँ पर एक बार विजिट जरूर करना चाहिए। सर किस तरीके से विजिट का प्रोसेस रहने वाला है यहाँ पर?
देखिए, विजिट के प्रोसेस के लिए आप आने की कनेक्टिविटी की बात करें, यहाँ आप इस साइट पे आना चाहते हैं तो या तो आप अपने व्हीकल से आते हैं, और अगर आपके पास अपना व्हीकल नहीं है, आप लेते हैं लोकल कन्वेंस, तो आपको मेरठ Delhi वाला जो पुराना ये रोड है एन एच फिफ्टी एट कहलाता है, इस एन एच फिफ्टी एट पे अगर आप Delhi की तरफ से आते हैं तो Pillar number 382 याद रखिए, Pillar number 382 पे आके आप कॉल कर सकते हैं, या 82 से लेफ्ट मुड़ के 800 मीटर आपको चलना है और आप साइट पे आ जाएंगे।
जी सर। करेक्ट करेक्ट। जी जी। सो गाइज मैं आपको बता देता हूँ, सर ने आपको बता ही दिया, मैं स्क्रीन पर भी मेंशन कर दूंगा पिलर नंबर, जिसके आपके लिए याद रहे आपको। और आपको सर साइट पर मिलेंगे, सर को एक बार स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे कॉल करके आप विजिट कर सकते हैं। एक चीज़ जरूर सजेस्ट करूंगा, जो भी यहाँ पर विजिट करने के लिए इंटरेस्टेड हैं और यहाँ पर आ रहे हैं, क्योंकि यहाँ बहुत ही लिमिटेड Plots बचे हुए हैं जैसा कि सर ने मुझे बताया है। और आने के लिए मैं एक चीज़ सजेस्ट करूँगा, आप एक टोकन अमाउंट ज़रूर साथ लेकर आएँ, क्योंकि जो भी आप चूज़ करेंगे प्लॉट शायद वो अगली विजिट पर आपको ना मिले। सो इससे बेटर है कि आप एक टोकन अमाउंट साथ लाएंगे, वो सिक्योर करा सकते हैं सर की मदद से, और एक दो दिन के टाइम लेकर बाकी का अमाउंट पे कर सकते हैं।
वो प्रोसेस बता देंगे, वो कोई दिक्कत नहीं है। पेमेंट का थोड़ा सा टाइम भी अगर कोई लेना चाहता है तो हम थोड़ा बहुत टाइम भी देते हैं।
सर यहाँ कोई लोन फैसिलिटी भी अवेलेबल मिल रही है?
हाँ सेवेंटी परसेंट हम आपको लोन करा के देंगे।
इससे बढ़िया बात कोई हो नहीं सकती। जल्दी से स्क्रीन पर दिए गए नंबर पे कॉल करके सर को कांटेक्ट करें। शमीम सर ऑलरेडी आपको साइट पर मिलेंगे, इनकी टीम मिलेगी और जल्दी से आइए, एक प्लॉट का अच्छा सा इन्वेस्टमेंट यहाँ सिक्योर कीजिए, क्योंकि यहाँ इन्वेस्टमेंट करते ही जैसे ही आपकी ये रैपिड रेल का काम अब कंप्लीट हो चुका है, ऑलमोस्ट 2024 तक ये स्टार्ट हो जाएगी और जैसे ही स्टार्ट होगी यहाँ इस लोकेशन के प्राइस डबल से ट्रिपल हो सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर, Google लोकेशन, सारी चीज़ें मैं आपके लिए मेंशन कर दूंगा, तो आप इजीली यहाँ पहुँच सकते हैं। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और जो भी लोग Plots देख रहे हैं आपके फैमिली रिलेटिव इतनी प्राइम लोकेशन पर, उन्हें ये वीडियो जरूर शेयर करें, सर से आके मिलें। इसी के साथ मैं वीडियो एंड करता हूँ, मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में एक और नए प्रोजेक्ट के साथ।